दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट है वो apprentice portal पे अपनी प्रोफाइल को कैसे एडिट कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, कई एस्टेब्लिशमेंट ऐसी हैं जिन्होंने जिस समय apprentice portal पे अपना रजिस्ट्रेशन किया था उस समय उन्होंने जो प्रोफाइल में जो अपनी सूचनाएं अपडेट की थी वो आज दिनांक तक उन्होंने चेंज नहीं किया, जबकि उनके एस्टेब्लिशमेंट से संबंधित कई तरह की सूचनाएँ हैं, जैसे उनसे एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, उनके लोकेशन से रिलेटेड है, उनके बैंक अकाउंट से रिलेटेड है, या अन्य कोई डॉक्यूमेंट है जिनमें चेंजेज हो गया है, लेकिन उसके बाद में भी उनके द्वारा apprentice portal पर अपनी प्रोफाइल को अपडेट नहीं किया गया, जिस कारण उनकी प्रोफाइल में पुरानी डिटेल ही शो हो रही है, जिस कारण एस्टेब्लिशमेंट को भी कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम इसी पे बात करेंगे कि एस्टेब्लिशमेंट है वो अपनी प्रोफाइल को टाइम टू टाइम कैसे एडिट कर सकती है, उसको अपडेट कर सकती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। बने रहिए हमारे इस वीडियो पे, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको सारी जानकारी टाइम टू टाइम वीडियो के माध्यम से दी जा सके। अपने वेब ब्राउज़र में अप्रेंटिसशिप इंडिया की official website ओपन करनी है। इसमें एस्टेब्लिशमेंट लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपको अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर इसमें लॉगिन करना है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको यहाँ पे लॉगिन करके ये सारी प्रोसेस लाइव दिखा दूंगा। मैंने यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी, पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर दिए हैं। करने के बाद में टिक बॉक्स पे क्लिक करके मैं यहाँ से लॉगिन हो जाऊँगा। लॉगिन होने के लिए अपन को एक ओटीपी आएगी अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, वो यहाँ पे एंटर कर दिए। वो एंटर करने के बाद में अपन एस्टेब्लिशमेंट के डैशबोर्ड पे लॉगिन हो जाएंगे। आपके सामने आपके डेस्कटॉप एस्टेब्लिशमेंट का लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको सबसे पहले तो यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट एडमिन लिखा हुआ है, उसके ऊपर जाकर आपको क्लिक करना है। उस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने नीचे एस्टेब्लिशमेंट की कुछ डिटेल्स शो हो जाएगी, जिसमें एक ऑप्शन है माई प्रोफाइल और चेंज पासवर्ड का। यदि आपको पासवर्ड चेंज करना है तो आपको चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है और Profile Edit करनी है तो माई प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। माई प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद में सबसे पहले आपके सामने आएगी बेसिक डिटेल, जिसमें कंपनी का नाम, कंपनी के मोबाइल नंबर, कंपनी के टाइप, कंपनी के पैन कार्ड नंबर, कंपनी से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पे आपके सामने शो होगी। यदि इसमें आपके एस्टेब्लिशमेंट कोई चेंजेस हुआ है तो आपको एडिट पे क्लिक करना है और जो भी कंपनी की बेसिक डिटेल है वो एडिट पे क्लिक करने के बाद में एडिट का जो पेज है उसमें आपको सही सही फिलअप करनी है। जैसे आपकी कोई कंपनी का नाम चेंज हो गया है, मोबाइल नंबर चेंज हो गया है, कंपनी के टाइप चेंज हो गई है, रजिस्ट्रेशन के टाइप चेंज हो गई है, इंडस्ट्री की टाइप चेंज हो गई है, टेन नंबर, पेन नंबर, जो भी मोबाइल नंबर या जो फ़ोन नंबर है वो आपको यहाँ से चेंज करके उसके बाद में नीचे जो सेव का एक ऑप्शन दिया है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपकी जो डिटेल्स है वो सेव हो जाएगी और जो पुरानी डिटेल है वो पोर्टल से हट जाएगी। इसी तरह आपको फिर यदि आपको बेसिक डिटेल में कोई चेंजेस नहीं करना है या इसमें चेंज कर लिए, उसके बाद रजिस्टर्ड एड्रेस से संबंधित यदि कोई चेंज करना है तो आपको रजिस्टर्ड एड्रेस के सामने एडिट का ऑप्शन दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके और आप अपने एस्टेब्लिशमेंट के यदि एड्रेस में कोई चेंज हुआ है तो आप वो यहाँ से चेंज कर सकते हो। कई एस्टेब्लिशमेंट के लोग जो ये एड्रेस है वो चेंज हो चुका है, लेकिन उनके बाद में उनके द्वारा चेंज नहीं किए जाने के कारण पोर्टल पे पुरानी डिटेल ही शो हो रही है। इसको अपडेट करने के बाद में नया एड्रेस आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। उसके बाद में तीन नंबर का जो है हेड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हेड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट या जो एडमिन अधिकारी होता है वो टाइम टू टाइम सभी एस्टेब्लिशमेंट में चेंज होते रहते हैं, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट पुराने अधिकारी की डिटेल के साथ ही कैंडिडेट्स के कॉन्टैक्ट इशू करते रहते हैं, जिस कारण उनके जो कॉन्टैक्ट है उस पर पुराने अधिकारी का नाम और साइन शो होता है। इसको चेंज करने के लिए आपको एडिट पे क्लिक करना है। इसके बाद जो भी आपका अधिकारी चेंज हुआ है उसका नाम यहाँ पे फिलअप करना है और फिर उसके सिग्नेचर अपलोड करने हैं। जैसा कि आप जानते हो कि जब आप कॉन्टैक्ट इशू करते हो तो उस पर एस्टेब्लिशमेंट हेड के सिग्नेचर आते हैं। यदि आपने सिग्नेचर चेंज नहीं किए हैं तो पुराने वाले अधिकारी के ही सिग्नेचर वहाँ पे शो होंगे। इसलिए जैसे आपका अधिकारी चेंज हो जाए उसके सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करने ज़रूरी है ताकि नए कॉन्टैक्ट्स पे उसके सिग्नेचर हो सके। ये आपको J P G, J P E G और पी एन जी फॉर्मेट भी यहाँ पे डालने होते हैं। उसके बाद में उसका क्या डेजिग्नेशन है वो यहाँ पे डालना है और उसकी जो आगे ईमेल आईडी है वो यहाँ पे डाल के आपको सेव करनी है। तो जो भी नया आपका अधिकारी है उसकी डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगी। नए कॉन्टेक्ट में उसी के साइन और उसी का नाम शो होगा। उसके बाद में एम्प्लॉय डिटेल्स है, यदि एम्प्लॉय डिटेल में आपको कोई चेंजेस करना है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। जैसे इसमें वर्किंग डे कितने हैं, टोटल आपके कितने कर्मचारी कार्यरत है, वह सूचना यहाँ पे आप दे सकते हो। फिर नेट से रिलेटेड कोई अपडेट करना वो यहाँ से। फिर ये लोकेशन डिटेल्स, यदि आपको लोकेशन डिटेल चेंज करनी है या आपकी एस्टेब्लिशमेंट की एक से ज़्यादा ब्रांच है तो उनकी लोकेशन आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। और वर्तमान जो लोकेशन है उसको यदि आपको चेंज करना है तो वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। उसको फिर अपडेट पे आपको क्लिक करना है। अपडेट पे क्लिक करते ही नई लोकेशन आपकी अपडेट हो जाएगी। एक से ज़्यादा लोकेशन है तो आप ऐड लोकेशन पे क्लिक करके नई लोकेशन भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। उसके बाद में आपकी ये नीचे है बैंक डिटेल, जो आपके एस्टेब्लिशमेंट बैंक डिटेल में यदि कोई चेंजेज है तो आप एडिट पे क्लिक करके वो डिटेल यहाँ पे फिलअप करके सारी डिटेल्स चेंज कर सकते हो। जैसे आप ये एडिट करके सेव करोगे आपकी सारी डिटेल्स वो नवीनतम अपडेट हो जाएगी और आपके जो पोर्टल है उस पर सारी चीज़ें शो होने लग जाएगी। तो दोस्तों ये तो थी छोटी सी प्रक्रिया Profile Edit करने से संबंधित। जिन एस्टेब्लिशमेंट ने अभी तक अपनी प्रोफाइल को एडिट नहीं किया या पुरानी सूचनाएं डली हुई है तो जल्दी से एडिट कर ले ताकि उन्हें किसी प्रकार की कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़े। धन्यवाद।